नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी के एपिसोड हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई हर प्रकार की जानकारी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। जानकारी ऐसी कि जिस पर यदि आप अमल करते हैं तो उसका प्रतिफल आप अवश्य ही देखते हैं। आज भी हम आप लोगों के लिए ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई अत्यंत महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। जानकारी है दो ग्रहों से संबंधित और दो भावों से संबंधित। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है, यदि दो ग्रह यदि मजबूत स्थिति में है या ये दो भाव अच्छी स्थिति में है, इनके स्वामी भी यदि मजबूत स्थिति में है, तो ऐसा व्यक्ति आकर्षण लिए हुए होता है। किसी व्यक्ति, किसी भी जन समुदाय व्यक्ति को अपनी ओर आकर्षित कर सकता है। कहने का तात्पर्य यह है कि यदि चंद्र ग्रह व शुक्र ग्रह, अभी विस्तार पूर्वक बताएँगे, और दूसरा पंचम भाव व सप्तम भाव मजबूत है या इनके स्वामी मजबूत है, तो ऐसा व्यक्ति अपने आप में खूबसूरत होता है, आकर्षण लिए हुए होता है, किसी भी जन समुदाय व्यक्ति विशेष को अपनी ओर आकर्षित कर सकता है, हस्तपुष्ट कदकाठी का होता है। जैसा कि कोई भी व्यक्ति बनना चाहता है कि ये बिल्कुल अच्छा है, हैंडसम है, खूबसूरत है, बिल्कुल अच्छी कदकाठी का है, तो ऐसा गॉड गिफ्ट के तौर पर विशेष तौर पर उन लोगों को प्राप्त होता है जिनके चंद्र ग्रह मजबूत हो, विशेष तौर पर उच्च की स्थिति में हो और चंद्रमा की जो राशि है कर्क राशि त्रिकोण केंद्र के अंदर पड़ जाए और चंद्रमा अच्छी स्थिति में हो। लेकिन इनसे भी विशेष है शुक्र ग्रह, जिन्हें सौंदर्य का स्वामी कहा गया है, आकर्षण का, का स्वामी कहा गया है, खूबसूरत व्यक्तित्व का स्वामी कहा गया है। यदि ये ग्रह यदि अच्छी स्थिति में है, शुभ स्थिति में है और वेल स्थिति में है, तो ये तो लकीर है कि मान के चलिए कि ऐसा व्यक्ति अपने आप में बहुत खूबसूरत होगा, हैंडसम होगा, आकर्षण लिए हुए होगा, किसी को भी अपनी ओर खींचने की ऐसी व्यक्ति के अंदर क्षमता होती है। वो किसी न किसी तरीके से, भले ही आकर्षण अपने शब्दों से हो या अपनी जो बॉडी लैंग्वेज, किसी न किसी तरीके से व्यक्ति के अंदर ऐसा हुनर रहता है कि वह विशेष समुदाय या किसी को भी अपनी ओर आकर्षित कर सकता है। दूसरा वो भाव, पंचम भाव। पंचम भाव को प्रेम का भाव कहा गया है, बुद्धि का भाव कहा गया है, और साथ ही साथ कहीं ना कहीं यह भाव भी व्यक्ति आकर्षित, आकर्षण वाला भाव है। या यह भाव मजबूत है तो व्यक्ति में यह गुण अवश्य आते ही आते हैं। दूसरा जो भाव है इसके अलावा सप्तम भाव। सप्तम भाव जो कि लड़के की जन्म कुंडली में स्त्री भाव माना जाता है, लड़की की जन्म कुंडली में पति भाव माना जाता है। लेकिन ये भाव भी या इसका स्वामी भी यदि मजबूत स्थिति में है, अच्छी वेल स्थिति में है, तो व्यक्ति यही गुण विशेष लिए हुए होता है।
तो ये चीज़ें ज्योतिष शास्त्र में आती हैं, हर प्रकार की चीज़ें कि कौन से ग्रह व्यक्ति को किस तरीके के बनाते हैं। तो विशेष तौर पर ये चीज़ हम पहले भी आपके लिए एक बार बहुत पूर्व में लाए हुए हैं, तो क्योंकि शुक्र ग्रह का विशेष इसमें योगदान रहता है, शुक्र ग्रह की मजबूत स्थिति, लेकिन कहीं ना कहीं शुक्र ग्रह के अलावा चंद्र ग्रह की भी बहुत अच्छी स्थिति और साथ में पंचम भाव और सप्तम भाव की स्थिति होगी, मजबूत होगी, तो व्यक्ति इन चीजों में गुणवत्ता विशेष रखेगा। इसके साथ साथ ही यदि कोई व्यक्ति ये चीजें अपने आप में प्राप्त करना चाहता है, आकर्षण प्राप्त करना चाहता है, अपनी ओर लोगों को आकर्षित करना चाहता है या खूबसूरत हैंडसम बनना चाहता है, यदि लगता है उसको कोई मैं हूं या कहीं पर को कोई कमी उसे लग रही है, तो उन, उस ऐसे जातक को, ऐसे व्यक्ति विशेष को ये चीजें चेक कर लेनी चाहिए, क्या उसके चंद्र ग्रह शुक्र ग्रह ठीक हैं या नहीं है। इनसे संबंधित उपाय आदि कर लेनी चाहिए। विशेष तौर पर शुक्र ग्रह को ज्यादा इसमें देखा जाता है, किंतु चंद्र ग्रह का भी बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है। साथ ही साथ पंचम भाव व सप्तम भाव, और किसी के ये सब चीज वेल है तो समझो कि गॉड गिफ्ट है। यहाँ तक कि शुक्र और चंद्र ग्रह ही या भाव भी मजबूत है या ग्रह ही मजबूत है, वो भी अपने आप में एक प्रकार का गॉड गिफ्ट है। क्योंकि ये तो हर कोई व्यक्ति चाहता है, भले वो बच्चा हो, युवा हो, बुजुर्ग हो, स्वस्थ रहना, फिट रहना, सुंदर दिखना, सुंदर खाना, सुंदर वस्त्र पहनना, हर किसी व्यक्ति की इच्छा होती है, इससे कोई भी इनकार नहीं कर सकता। तो कुछ ग्रह भी ये चीजें बताते हैं, कुछ ग्रह व्यक्ति को अपने आप में ये चीजें देते हैं, कुछ लोग ग्रहों के अनुसार, जैसे ग्रह बली होते रहते हैं तो व्यक्ति का शरीर भी खिलते रहता है या उस ओर जाता है, जैसे लोग जिम करते हैं, व्यायाम आदि करते हैं, उससे भी अपने शरीर को हष्ट-पुष्ट या सुंदर दूसरे तरीके से ढाल लेते हैं। तो ये चीजें कुछ ग्रह भी देते हैं, ऐसा नहीं है कि हम जो सोचते हैं बस हम वैसा करते हैं, कुछ सोचने की जो शक्ति होती है वो ग्रहों द्वारा ही हमें प्राप्त होती है। तो बहुत अच्छी जानकारी थी, ये भी जानकारी इस तरीके की भी आप लोगों के बीच प्रचारित होनी चाहिए। ऐसे ही हम और भी जानकारियां धीरे-धीरे आप लोगों के लिए लाते, लाते रहेंगे। तो यदि यह जानकारी पसंद आई तो जरूर इसे आगे बढ़ाकर आप शेयर कर सकते हैं। नए लोगों से हमेशा आग्रह रहता है Gayatri jyotish Kendra के साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। बेल आइकन अत्यंत आवश्यक होता है सब्सक्राइब के साथ। जैसे ही कोई एपिसोड हमारा लॉन्च होता है तो सीधे आप लोगों तक वह पहुंचता है। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।